गुड मॉर्निंग दोस्तों तो मैं कोमल गर्ग आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल Yummy Paradise पे। तो आज के ब्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी आज का अपना डेली रूटीन और आज मेरे साथ क्या हुआ वो भी मैं बताऊँगी। तो सबसे पहले तो बारिश होके रखी थी तो मेरा मन किया कि थोड़ी सी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ तो ब्लॉग में दिखाने बनते हैं। इसी के साथ सबसे पहला काम तो था पूजा का, मैंने सोचा पहले ही जल्दी जल्दी फिनिश कर लेते हैं। तो मैंने सबसे पहले सावन का महीना तो लगा ही है तो हम डेली पूजा करते हैं। तो पूजा करने के बाद मंदिर से आते आते मुझे ये दिखा, ये हमारे हिमाचल में जब बारिश होती है, बिजली गड़कती है तो ये बटन वाले मशरूम जो है निकलते हैं। तो इनकी सब्ज़ी बनती है, बहुत टेस्टी होती है, नेचुरल निकलते हैं। जब बा, बादल गरजते हैं तब ये निकलते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना एक से तो सबके लिए होगा नहीं तो थोड़ी बहुत और ढूंढी जाए। बारिश पहले से बहुत ज़्यादा हो रखी थी तो मुझे कुछ कुछ अलग अलग तरीके के जो मशरूम है ये मिले। ये बटन टाइप मशरूम है। फिर मुझे पेड़ पे लगे दिखे तो मैंने ये भी तोड़ लिए सारे। और मैंने सोचा थोड़े बहुत और इकट्ठे करती हूँ तो मैं कहीं जंगल में आगे जाती हूँ। लेकिन जंगल में मैं अकेले तो जा नहीं सकती थी। फिर हमारे घर पे चाचा रहते हैं, मैंने इनको बोला, आप मेरे साथ चलो और हम जंगल से थोड़े से ऐसे और मशरूम ढूंढ के लाते हैं। ताज़ी ताज़ी बारिश के कारण क्या पता निकले हों। लेकिन जब हम जंगल में गए तो मेरे तो सारे कपड़े भीग गए और सारे मिट्टी से पैर जो थे वो मेरे ख़राब हो गए थे और इतना मलबा भी गिरा हुआ था तो हम वापस आ गए।
जब मैं जंगल से वापस आ गई तो मैं सारे मशरूम घर पे लेके गई, लेकिन जैसे ही मैं इनको घर पे लेके गई तो मेरे फादर ने मेरे को बोला कि हम इनको नहीं बनाएँगे।
लेकिन जैसे हम घर पे आए तो हमारे साथ क्या हुआ? जब मैंने अपने पापा जी को पूछा कि पापा हम इन मशरूम को क्यों नहीं बनाएँगे तो उन्होंने मुझे बताया कि आसपास के लोगों ने घास को जलाने के लिए घास की दवाई डाली है तो जिसकी वजह से अगर ये मशरूम ज़मीन में से निकले हैं, जो जो भी नेचुरल प्रोसेस इनको होता है निकलने का, जब हम बनाएँगे तो हमें किसी को नुकसान ना हो, हम बीमार ना पड़ जाएँ, कोई हादसा ना हो जाए तो मुझे ये फेंकने पड़े। अदरवाइज़ जब भी हिमाचल में अगर आपको कहीं दिखते हैं जहाँ लोग दवाई नहीं फेंकते हैं तो ये नेचुरल निकलते हैं। तो आप ज़रूर इनकी सब्ज़ी बनाएँ और खाएँ, बहुत हेल्दी होते हैं। जैसे दूसरे मशरूम जो होते हैं वैसे ये होते हैं। थोड़ा प्रोसेस इनका ये होता है कि नेचुरल निकलते हैं और उनका प्रोसेस जो होता है उनको जो है वो खाद दी जाती है, खाद में उगाए जाते हैं, बीज लगाया जाता है। तो मेरे साथ ऐसा हुआ। और ये मशरूम आपकी जगह किसी ने देखे हैं तो आप इन्हें क्या बोलते हैं? इनको ढिंगरी भी बोला जाता है कुछ जगह। तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके वहाँ इनको क्या बोलते हैं और किस किस ने ये खाए हैं। Thank you, blog अच्छा लगा हो तो शेयर।